गाजीपूर किसानों का जहां धर्ना प्रद्रशन चल रहा है वहां पर इस्कूल ऑन वील्स वाले मास्टर जी आदित्य कुमार उर्फ साइकल गुरू आप साइकल देखिए बैनल्स पोस्टर जो भी है सब कुछ यही है इस्कूल भी यही है बस्ता भी इसी में है सब कुछ तो आप भी जानने में उत्सुक होंगे कि आखिर यह कौन है मास्टर जी और मास्टर जी ऐसा कैसे कर पाते हैं मास्टर जी किसे पढ़ाते हैं मास्टर जी पढ़ाने के बदले क्या लेते हैं मास्टर जी की रोजी रोटी कैसे चलती है धिर सारे सवाल आपके मन में इनके नाम धेर सारे अवार्ड्स हैं, धेर सारे पुरसकार हैं, लेकिन आपको देखके नहीं लगता होगा, इसलिए कि इनकी उपलब्धियां जो हैं, इनको देखके समझ में नहीं आती, शिक्षादान सबसे बड़ा दान मानते हैं, तो पहले उनी से समझते हैं, जानते हैं पहले तो आप अपने बारे में बताइए अपना परिश्य दीजिए। अपने उन्होंने बता दिया कि उन्होंने ये बता दिया कि उनकी गरीबी की वज़ा से पढ़ाई आगे नहीं कर पाये शादी भी नहीं किया अपने घर भी नहीं बसाया और जितने वंचित हैं सडक के बच्चे हैं उन्हें पढ़ाने का बीडा उठाया शिक्षादान को महा आफे सेदान माना और उसके बाद साइकिल के सहारे ही घुम घुम कर बच्चों को पढ़ाते हैं आपके पास जो बच्चे आते हैं वो कहीं एक जगह रुप के पढ़ाते हैं आप जादा गरीब से पढ़ाएंगे पहां मिलता है सब लोग सपोर्ट करते हैं मैं पढ़ाता हूँ पड़े लिखे मिलते या कोई समाज से भी कि इन बच्चों को मैं पढ़ाऊंगा कि आप दूसरी जगे चालु करवा दिजिए क्योंकि शुरूव आप करते हैं वहां पर कोई और पढ़ाने लगता है फिर आप दूसरे जगे पे चले जैसे कई प्रोफेसर मिल गए इंजीनियर मिल गए या कोई समाज से भी मिल गए पड़े लिखे एजुकेटेट तो मैंने वह कहते हैं रिक्वेस्ट करते तो मैं उनको सौप देता हूं इत तरीके से मैं जैसे जुग्वी जोपनियों में या गाओं में या बस्ती में जहां भी जाते हैं तो वह किलास मेरी साइकिल देख करके सब लोग यह विवस्ता तो मैं साइकिल पर ही रखता हूं और यहां पर मैं अभी इसलिए नहीं आया हूं यह 26 जनवरी के बाद में आंदोलन चलेगा तो यहां हम बहुत से बच्चे हैं तो यहां हम किलास चलाएंगे तब हम फिर लिए अभी 26 जनवरी में सामिल होने के लिए मैं ऐ कैसी चलता है खाना पीना थे मुझे खाना मिल गया तो ठीक और नहीं तो कोई बात नहीं और मैं किसी की ऊपर बोज बर्टन नहीं हूं मेरा बोव यह बिस्तर इतर रच गहता है इसात में और जहां गाम जाते हैं तो खाना लोग ख़लाते हैं और चार पाई भी देदे तक कई बस्ती धावा है तो बहां खाना खाते हैं चारपाई भी दे देते खाना भी फिरी मिलता है हुंसे कोई चार्ज नहीं लेता है जहां गए वही खाली वही रह गए जी आपने इसमें लिखा है पांच लाह किलोमेटर से अधिक का सफर आपने किया कि बस्ते उख किलोमेटर करण आपने कुछ किणित्हटाब करण गए GO атर। कुछ देर सारे रिकॉर्ड्स आदित्ि की निश्वारत विविद्वर्ड 느ं डर्ज हैं कुछ उपलब्धियाँ भी आपके नाम है क्या क्या है थोड़ा बताएं दोजार अठार में गूगल से में सम्मानित हुआ भारत का नंबर बंस अच्छा है पालिया मेंट से हीरो आप्टे नेशन अवार्ड में मिला है और तमिलनाद वांद प्रिदेश में साइकल वाली पार्ट साला स्लीव स्लेवस में चलती है वहा से चलती फिरती साइकल पार्ट साला से लेवस में सावेल है अब अब आपने किया हुआ है शिक्षा के महत्व को जानते हैं कपने अपनी कोशिश किया कि नौकरी करूं कि मुझे कभी नहीं कोशिश किया क्यूंकि अगर नौकरी करें या बिजनिस करें या कुछ करना तो पड़ेंगा ना कर रहा हूं यहीं नौकरी यहीं बीजनिस सब कुछ है है मेरा जीवन है यह अच्छा आप जहां भी जाते होंगे बड़ा संवान मिलता होगा है सम्मान मिलता है मेरे पास फटे पुराने कपड़े होते हैं और गंदे होते हैं पूरी बवस्ता तो बढ़िया होती है अब यहीं पर आये हैं तो नहा तुपाते नहीं है तो हमें मान मेरा इंटर्व्यू लेने का मकसद यह है कि आप जान सके कि दुनिया में कैसे कैसे फक्कड लोग हैं कैसे कैसे लोग समाज में कंट्रिब्यूट कर रहे हैं इसे समझने की जरूबत है ऐसे दुनिया नहीं चलती है जहां पर लोग इतने स्वार्थी हों वहां एक आदमी जो पढ़ा लिखा है अंग्रेजी आपने सुन लिया बीएससी की पढ़ाई करने के बाद शिक्षा दान कर रहा है उसकी अपनी कोई महत्वा कांचा नहीं है बस इतना ही है कि हम शिक्षा का दान करते रहें और इनका कब से पढ़ा रहे हैं आपने 92 से 1992 से मैंने चालू किया और 95 से मैं टोटल समर्पित हूं कभी कभी कोई ऐसा स्टूडेंट होगा आपको जो कहीं कुछ आगे बढ़ा हो कुछ किया हो और बढ़ी संक्या मैं बहुत बढ़ी संक्या मैं आपको याद करते हैं मुझे समान्थ हाँ हाँ जजबी आइस पीसीएस भी है क्या नहीं है कैविनेट मंतरी तक कुछ हाई स्कूल इंटर्मेटिट की जो मैंने पढ़ाए थे 20-25 साल पहले वह विवाप पॉल्टेक्स में कैविनेट मंतरी तक बने आज पहचानती हैं हमारा देला नहीं होता है हम ऐसा कोई काम नहीं करते हैं जिसमें हमें हाथ जोडने पड़े या रिक्वेस्ट करनी पड़े यह खुदारी है आपके मैं निस्वारत करना है और भी कुछ कहना चाहेंगे आप मेरे पास सवाल नहीं है इसलिए कि हम लोगों को ऐसे लोगों से सवाल पूछने की आदत ह होती है जो कुछ बताना ने चाहते हैं आप आपके पास बहुत कुछ होगा बताने के लिए मैं जो पूछने के इस्तिति में नहीं हूं तो आप अपने से कुछ बताना चाहें लोगों किसी को संदेश देना चाहें शिच्छा बहुत जरूरी है और जीवन में त्याग भी जरूरी है और जो जीवन जीएं वह लच्छ बना करके हैं आपका जरूर मिलेगी और आपका लक्ष है शिक्षा का दार हमारा लच्छ है हमारा जो भारत है सिचित समाज और खुशाल भारत बने होगा इसके बाद मेरे पास शब्द नहीं है मैंने शब्द हूं वीडियो नांदोलन की एक तस्वीर है यहां से अलग अलग तस्वीर आपने देखी होंगी लेकिन एक यह बंते भारत की अलग तस्वीर है नमस्कार कर दो है